हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे वन रैंक वन पेंशन को लेकर, जो वन रैंक वन पेंशन में जो एनामलीज है उसको लेकर आज की वीडियो में बात करेंगे कि वन रैंक वन पेंशन में जो है अभी जो सिपाही, नायक, हवलदार को जो मिल रहा है और वन रैंक वन पेंशन की अगर जो नियम देखें, जो वन रैंक वन पेंशन का जो फॉर्मूला था उस हिसाब से कितना मिलना था दोस्तों, उसके बारे में बात करेंगे। और दूसरा दोस्तों जो अपडेट है वो आज की वीडियो में बात करेंगे जो बहुत सारे जो बदलाव होने जा रहे हैं जनवरी 2024 से। जनवरी 2024 में बहुत ज़्यादा, आ, सेना में बदलाव होने जा रहे हैं और <clears throat> ये बदलाव जो है कहीं ना कहीं जो है और जो है सेना के काम को सुचारू करने में काम आएगा और बहुत सारे लोग जो अनफिट हैं उनके लिए दिक्कत हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इम्पॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों सबसे पहली बात तो ये है कि जो वन रैंक वन पेंशन का जो फॉर्मूला जो Implement किया गया है, वन रैंक वन फार्मूला जो जिसके हिसाब से अभी सिपाही, नायक, हवलदार की बेसिक पे जो है फिक्स हुई है दोस्तों, उसमें मिनिमम, मैक्सिमम, एवरेज तीन तरह के फॉर्मूला थे और जो मैक्सिमम वाला फॉर्मूला था वो मेक श्योर ये कर रहा था कि जो भी सिपाही, नायक, हवलदार इन सबको मैक्सिमम बेनिफिट मिले। तो मेन मुद्दा ये था कि जो OROP का कौन सा चूज़ किया जाए। तो दोस्तों जो OROP Implement करने को जो मेथड चूज़ किया गया वो चूज़ किया गया था एवरेज फार्मूला के हिसाब से। तो जो भी दोस्तों वन रैंक वन पेंशन में जो बेनिफिट मिल रहा है वो पहली बात तो एक एवरेज में मिल रहा है और दूसरी चीज़ क्या है कि जो वन रैंक वन पेंशन का जो मेन मतलब था वो नहीं बन पाया, वो वन रैंक मैनी पेंशन बन पाया। और नतीजा आपके सामने है कि इस टाइम पे जो है जंतर मंतर पर जो है लोग जो है इसके लिए धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों जो कई जो है Pre-2006 पेंशनर्स हैं या Pre-2016 पेंशनर्स हैं, उनको दोस्तों अभी तक MACP का लाभ नहीं मिल पाया है। और उनके लिए दोस्तों बहुत हम लोग बार-बार वीडियो में बता रहे हैं कि जिनको MACP का लाभ नहीं मिला है दोस्तों, क्योंकि ये लाखों में है, तो वो दोस्तों जो है ज़रूर इसके लिए अप्लाई करके इसका लाभ ले सकें। और दोस्तों तीसरा और फाइनल अपडेट यही है कि जनवरी 2024 से बहुत सारे बदलाव होने जा रहे हैं सेना में और इन बदलाव का मतलब है कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं, एक तो प्रमोशन के नियम में, दूसरा जो है जो लोग भी अनफिट हैं उनको बाहर किया जाएगा, जो लोग भी नहीं काम ठीक कर पा रहे हैं उनका प्रमोशन नहीं होगा, प्रमोशन के नियम और स्ट्रिक्ट होंगे। तो दोस्तों ये तमाम तरह की चीज़ें जो है अब लागू करने होने वाली है जनवरी 2024 में।
क्योंकि जो मेन फंडा यही रहेगा कि जितना भी सरकारी ख़जाने से बोझ है वो कम किया जाए। तो इस केस में और दूसरी चीज़ दोस्तों, अगर वन रैंक वन पेंशन में सिंपल अगर हम ये बात करें कि अगर वो मैक्सिमम फार्मूला यूज़ करते हैं तो अगर हम सिंपल से बात करें हवलदार की सैलरी भी अगर हम बात करें तो तेईस हज़ार के आसपास फिक्स होती। अगर हम बात करें सूबेदार की सैलरी तो तैंतीस हज़ार के आसपास फिक्स होती। तो दोस्तों ऑप्शंस तीनों थे, लेकिन उसमें जो चूज़ किया गया वो एवरेज किया गया। तो फॉर्मूला एवरेज है तो अभी जो मिल रहा है एवरेज के हिसाब से मिल रहा है, बट अभी भी इसके अंदर विसंगतियाँ हैं जिसके ऊपर काम चल सकता है। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.